कर, बुद्धि के द्वारा मन को वश में कर, इस काम रूपी दुर्जय शत्रु को मारो। किसको मारने की बात है? कोई व्यक्ति को मारने की बात नहीं कही भगवान ने, लेकिन ये काम रूपी दुर्जय शत्रु को मारो, इंद्रियों के द्वारा यही आत्मा को मोहित करता है। भावार्थ ये कि भगवान कभी हिंसक युद्ध की प्रेरणा दे ही नहीं सकता है। जैसे आज के युग के अंदर मान लो कि आपका बच्चा है और बच्चा गली में मोहल्ले में खेल रहा है दूसरे बच्चों के साथ, और कोई बच्चा बड़ा शैतान है, हर बार आपके बच्चे को परेशान करता रहता है, चीटिंग करता है, उसका मजाक उड़ाता रहता है, और आपका बच्चा रोते हुए आपके पास आता है कि ये बच्चा मुझे बहुत परेशान करता है, खेलने नहीं देता है मुझे, मेरा मजाक उड़ाता है। रोता हुआ जब आपके पास रोज अगर आए यही कंप्लेन लेकर, तो आप उसको क्या कहेंगे? अरे मारो गोली उसके साथ, तुम खेलने क्यों जाता है, यही कहेंगे ना। अब मारो गोली उसको, उसका मतलब ये नहीं है कि सचमुच कोई बंदूक उठाकर गोली मारने की बात की है, लेकिन भावार्थ ये है कि उसको छोड़ो, तुम नहीं खेलो उसके साथ, तुम खेलने ही जाता क्यों है उसके साथ में, जब रोज रोज ये तंग करता है तो तो मारो गोली उसको, बहुत सारे बच्चे तुम दूसरों के साथ खेलो। ठीक इसी तरह भगवान ने भी अर्जुन को कहा मारो इन सबको। मारो का मतलब कोई सचमुच हथियार उठा के मारने की बात थोड़ी की है भगवान ने, लेकिन ये अंतर जगत की लड़ाई है कि तुम अपनी इंद्रियों को सेल्फ डिसिप्लिन में ले आओ, और सेल्फ डिसिप्लिन में ले आएंगे तो अपने आप तुम्हारा मन बुद्धि सब ठीक हो जाएगा, सही हो जाएगा। एक बहुत सुंदर उदाहरण याद आता है जो भगवान ने कहा कि अर्जुन इस शरीर से परे इंद्रियां हैं, इंद्रियों से परे मन है जो सूक्ष्म है, और मन से परे बुद्धि है, और बुद्धि से परे तुम स्वयं सूक्ष्म बलवान अत्यंत श्रेष्ठ आत्मा हो। इसलिए अपने आत्म बल को समझते हुए बुद्धि द्वारा मन को वश में करो। ये उदाहरण बहुत सुंदर याद आता है कि एक बार एक राज्य में एक व्यक्ति आया जिसके पास एक बहुत पुष्ट घोड़ा था, इतना बलवान घोड़ा था, पुष्ट पुष्ट एकदम, परंतु कोई उस घोड़े को वश नहीं कर पाता था, बड़ा तूफानी था।
तो जब उस राज्य में आया तो उसने राजा से बात की, राजा से कहा कि हे राजन, मेरे पास एक घोड़ा है, लेकिन ये घोड़े को कोई वश नहीं कर पा रहा है, और जो उसको वश कर लेगा मैं उसको ये घोड़ा इनाम के रूप में दे दूंगा। राजा ने कहा इसमें कौन सी बड़ी बात है, हमारे राज्य में एक से एक उस्ताद है घोड़े को वश करने वाले। कहा ठीक है। राजा ने समय दे दिया कि भाई आज दिन में सभी इकट्ठे हो जाए, सारे उस्ताद इकट्ठे हो जाए, घोड़े को वश करना है, और जो इस घोड़े को वश कर देगा उसको वो घोड़ा इनाम के रूप में मिल जाएगा। सारे उस्ताद वहां जमा हो गए, सभी ने प्रयत्न किया उसको वश करने का, लेकिन घोड़ा वश नहीं हो रहा था। सामने से जाते थे तो एकदम उछलता था, पीछे से जाते थे तो भी लात मार देता था, नजदीक तक नहीं आने देता था। तो उस समय जब सारे उस्ताद निराश होकर के बैठने लगे, राजा को बड़ा आश्चर्य लगा कि क्या हमारे राज्य में एक भी उस्ताद ऐसा नहीं जो ये घोड़े को वश कर सके। काफी देर से राजकुमार बैठे बैठे देख रहा था। राजकुमार ने राजा से कहा, मैं इस घोड़े को वश करना चाहता हूं। राजा ने कहा, जब इतने बड़े बड़े उस्ताद वश नहीं कर पाए तो आप तो कैसे वश कर पाएंगे? कहा, आप मुझे स्वीकृति दो, मैं वश कर सकता हूं, ऐसा मुझे विश्वास आ रहा है अंदर से। कहा ठीक है। काफी देर से राजकुमार देख रहा था कि घोड़े को जिस दिशा में खड़ा किया गया था परछाई गिरती थी, और वो परछाई देख करके भड़क रहा था। इसलिए जो कोई नजदीक जाने का प्रयत्न करता था, चाहे आगे से चाहे पीछे से चाहे कहीं से भी, तो भी घोड़ा उस परछाई को देख करके भड़क उठता था और नजदीक नहीं जाने देता था। राजकुमार ने क्या किया कि सबसे पहले घोड़े की दिशा को परिवर्तित किया और उस दिशा में खड़ा किया, उसको परछाई पीछे गिरे, और फिर जाकर के उस घोड़े के ऊपर चढ़ गया। जब उसको परछाई दिखी नहीं तो बैठ गए और सबसे पहले लगाम खींच लिया, घोड़े को वश कर लिया। ठीक इसी तरह हमारा मन भी एक घोड़ा है।
इस घोड़े को वश करना है, लेकिन घोड़े को वश करने में बड़ी मेहनत आ रही है। सबसे पहले हमें भी यही करना है कि घोड़े को वश करना हो तो उसकी दिशा परिवर्तित कर दो। आशाएं, ममताएं, इच्छाएं, तृष्णाएं, आसक्तियां, ये सारी परछाई के रूप में है। और जैसे ही घोड़ा ये परछाइयों को देखता है तो भड़कता रहता है, उछलता रहता है। इसलिए इनको पीछे कर दो। और जैसे ये परछाई पीछे हो जाएगी, उसके बाद उस पर चढ़ करके सबसे पहले बुद्धि की लगाम से घोड़े को वश करो। इसलिए कहा बुद्धि के द्वारा तुम मन को वश में करो। तुम श्रेष्ठ अति सूक्ष्म बलवान आत्मा है, तो आत्म बल को समझते हुए आत्मा की कैपेसिटी क्या है, उसकी पोटेंशियल क्या है, उसकी एफिशिएंसी कितनी है, वो सात गुण, ये समझते हुए, आत्म बल को समझते हुए फिर बुद्धि के द्वारा मन को वश करो। और ये काम रूपी दुर्जय शत्रु को मारो। काम माना कामनाएं, इच्छाएं। इच्छाओं को अगर प्राथमिकता देंगे तो घोड़ा कभी वश होने वाला नहीं है। लेकिन आप कर्म को प्राथमिकता देते जाओ, आत्म बल को समझते हुए सतोगुण के आधार पर कर्म करने लगो, तो बुद्धि द्वारा मन को वश करना सहज हो जाएगा। ये इंद्रियां हमारे कंट्रोल में आ जाएगी। ये विधि है ये मन रूपी घोड़े को वश करने की, और तभी हम उसके ऊपर सवारी कर सकते हैं, आनंद ले सकते हैं जीवन के अंदर भी। और फिर चौथे अध्याय में भगवान ने ज्ञान कर्म संन्यास योग बताया, और उसमें भी कई अर्जुनों के सवालों का जवाब दिया है। सबसे पहला सवाल जब अर्जुन का था कि हे प्रभु, ये ज्ञान आपने सबसे पहले किसको दिया? तो भगवान कहते हैं इस अविनाशी योग को कल्प के आदि में मैंने सूर्य से कहा। सूर्य से मनु को यही गीता ज्ञान प्राप्त हुआ। मनु ने अपनी स्मृति में उसको संजोया। मनु से इक्ष्वाक को मिला, जिसे राज ऋषियों ने जाना, किंतु इस महत्वपूर्ण काल में वो लुप्त हो गया।
अब सूर्य को मिला, सूर्य से मनु को मिला। भावार्थ यह है कि सूर्य को नहीं दिया जाता है, लेकिन सूर्यवंशी घरानों को, सूर्यवंशी घराने की जो आत्माएं थी सतयुग के अंदर, जो देवी देवताएं सूर्यवंशी थे, उन सूर्यवंशी आत्माओं को प्राप्त हुआ। मनु यानी चंद्र, सूर्यवंशी आत्माओं से चंद्रवंशी आत्माओं को मिला ये ज्ञान, और उन्होंने अपनी स्मृति में संजोया और वहां से इक्ष्वाक को, यानी द्वापर युग में इक्ष्वाक यानी जो इच्छाओं के अधीन हो गए, ऐसे राज ऋषियों ने जाना। लेकिन द्वापर के बाद जब मनुष्य आत्माएं कलयुग के अंदर काम क्रोध आदि विकारों को महत्व देने लगे और तुरंत रिद्धि सिद्धि की चाहना करने लगे, तो इस महत्वपूर्ण काल में वो लुप्त हो गया। ये भाव था। सूर्यवंशी आत्माएं अर्थात आत्मा स्वयं प्रकाशित है जो सूर्य के समान है। इसलिए कहा कि आरंभ में विवस्वान मनुष्य, विवस्वान माना जो संस्कार रहित पुरुष की सूरा में जो स्वयं प्रकाशित आत्मा है, सूर्य स्वयं प्रकाशित है, ऐसी आत्माओं को दिया गया। वो आत्माओं ने मन में, मन की स्मृतियों में उसको संजोया, मन से इच्छा में और इच्छा से इच्छा तीव्र होकर संस्कारों में ढलकर यह योग क्रमशः आचरण तक भी पहुंचता है। उस अवस्था में रिद्धि सिद्धियों का संचार होता है, जिसके प्रभाव के कारण वो लुप्त होने लगता है। जब मनुष्य रिद्धि सिद्धियों के पीछे लग जाता है तो मेहनत करना नहीं चाहता, पुरुषार्थ करना नहीं चाहता, तो वो ज्ञान लुप्त हो जाता है। उस ज्ञान का प्रयोग नहीं करते हैं जीवन के अंदर, क्योंकि रिद्धि सिद्धि के द्वारा जीवन के अंदर सहज प्राप्ति करना चाहते हैं। यानी ये कलयुग तक भी आता है, लेकिन उसके बाद वो लुप्त होने लगता है। और बार-बार भगवान कल्प के आदि में ऐसे विवस्वान मनुष्य को फिर देता है ये ज्ञान। यानी हिस्ट्री मस्ट रिपीट, ये चक्र रिपीट होता है। जैसे कहा महाभारत के अंदर कि जब घर घर में महाभारत हो जाएगा तब समझना महाभारत काल पुनः आ गया।
तो इस तरह एक चक्र है, ये काल चक्र है और ये काल चक्र रिपीट होता है। तभी भगवान बार-बार विवशवान मनुष्य को देता है, फिर वो चलता रहता है, उस ज्ञान की प्रालब्ध चलती जाती है और फिर अंत में जैसे रिद्धि सिद्धि का संचार होने लगता तो लुप्त हो जाता है। वह सतगुरु परमात्मा अपने अनन्य भक्त आत्माओं के आश्रित है, विवशवान मनुष्य को देता है, यानी उन भक्त आत्माओं के आश्रित है। वह जिस सतह पर खड़े हैं उसी स्तर पर रथी बनकर उत्तम अविनाशी रहस्य योग का वर्णन कर उन डगमगाते भक्तों को संभालते हैं। भगवान ही ऐसे भक्तों को संभालते हैं, तभी उनका मन वश में हो पाता है। तब अर्जुन का पुनः एक महत्वपूर्ण सवाल होता है कि क्या ये उत्तम रहस्यपूर्ण योग का वर्णन करने हेतु आप सबकी तरह पैदा होते हो, जन्म लेते हो? भगवान से पूछते हैं ये सवाल। तो उस समय भगवान ने कहा, नहीं, स्वरूप की प्राप्ति शरीर प्राप्ति से भिन्न है। तुम सब शरीरों को प्राप्त करते हैं, मैं अपने स्वरूप को रचता हूं। मेरा जन्म इन आंखों से देखा नहीं जा सकता है। भगवान कहते हैं मेरा जन्म इन आंखों से देखा नहीं जा सकता है। मैं अजन्मा, अव्यक्त, शाश्वत हूं। मैं विनाश रहित, पुनर्जन्म रहित, प्रकृति को अधीन करके योग माया से प्रकट होता। मेरा स्वरूप का जन्म पिंड रूप में नहीं होता है, यानी मैं किसी माता के गर्भ से जन्म नहीं लेता। अब ये महावाक्य श्री कृष्ण तो बोल नहीं सकते हैं, क्योंकि श्री कृष्ण का तो जन्म भी हुआ, मृत्यु भी हुई, पुनर्जन्म भी हुए, जबकि भगवान कहते हैं कि मेरे स्वरूप का जन्म नहीं, कोई पिंड रूप में जन्म नहीं होता है। योग साधना द्वारा अपनी त्रिगुणामय प्रकृति को स्ववश करके मैं प्रकट होता। परमात्मा ने जब कहा कि मैं अजन्मा हूं, अव्यक्त, अव्यक्त माना मुझे कोई व्यक्त आकृति वाला शरीर नहीं है, तो वो अव्यक्त स्वरूप कौन सा है? अजन्मा, अव्यक्त, शाश्वत, विनाश।